फिर से स्वागत करता हूं आपका बिहार बोर्ड के नंबर वन चैनल में। जी हाँ दोस्तों, यानी आज हम लोग कवर करेंगे class 12 history के मोस्ट इंपॉर्टेंट model paper, जो कई अनुभवी शिक्षकों द्वारा तैयार किया गया है, जिसे पढ़ाने का कई सालों का एक्सपीरियंस है, जो अपने एक्सपीरियंस से ऐसे model paper को तैयार किया गया है। तो आप इस वीडियो को अगर पूरी तरह से अगर लास्ट तक देख लेते हैं तो आप हंड्रेड है कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए 25 question इससे आपको देखने को मिलेंगे। तो मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहता हूं वीडियो शुरू करने से पहले कि मैं एक क्रैश कोर्स स्टार्ट कर रहा हूं जो सुपर थर्टी टू बैच के नाम से स्टार्ट हो रहा है 25 अक्टूबर से, और एक सुपर थर्टी वन बैच स्टार्ट हो चुका है 15 अक्टूबर से। अगर आप लोग इसमें एडमिशन करना चाहते हैं तो एडमिशन कर सकते हैं। इसके लिए आपको पहले बता देते हैं कि इस क्रैश कोर्स में कैसे एक पीडीएफ के माध्यम से आपको तैयारी किया जाएगा, सारे important question, notes, model paper practice इत्यादि सभी चीज़ को अभी सुविधा दिया जाएगा, सभी आपको यानी प्रोवाइड कर दिया जाएगा आपके व्हाट्सएप के माध्यम से। तो अगर आप एडमिशन करना चाहेंगे तो आपको मात्र दो सौ पचास रुपये का एडमिशन फी लिया जाता है। 250 में आपको सारा पीडीएफ वगैरह सारा फ्री में दिया जाएगा। तो आप अगर एडमिशन करना चाहेंगे तो आप इस नंबर पे एक बार कॉन्टेक्ट कीजिएगा, nine one six two zero five five zero nine zero, ठीक है। इस नंबर पे आप एक बार कांटेक्ट कीजिएगा, आपको आपका एडमिशन सक्सेसफुल हो जाएंगे। चलिए गाइस, तो हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूं कि अभी तक अगर आप मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। चलिए गाइस, तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। इसमें आपके स्क्रीन पे आ गया फर्स्ट Question, ध्यान से देखिएगा इस Question में क्या कह रहा है कि आप यहाँ आपकी स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस Question में कि हड़प्पा टीले का उल्लेख यानी सर्वप्रथम हड़प्पा टीले का उल्लेख सर्वप्रथम 1826 ईस्वी में किसने किया। आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, चार्ल्स मेसन दिया हुआ है, जॉन ब्रंटन दिया हुआ है, William Brunton, sir John Marshall दिया हुआ है। तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, यानी will be the right answer option number A will be the right answer हो जाएगा, यानी चार्ल्स मेसन हो जाएगा, ठीक है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट Question को देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस Question में क्या कह रहा है। तो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस Question में क्या कहा जाता है कि मोहनजोदड़ो की खोज 1922 ईस्वी में किसने की। तो आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसमें से आपका पहला हो गया दयाराम साहनी, दूसरा में आपका माधव वासुदेव दिया हुआ है, राखालदास बनर्जी दिया हुआ है, रंगनाथ राव दिया हुआ है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा will be the right answer option number यानी ए राइट आंसर हो जाएगा, नहीं sorry option number C will be the right answer हो जाएगा, यानी राखालदास बनर्जी। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट Question को देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस Question को। इस Question में क्या कह रहा है, सिंधु घाटी सभ्यता में हल्का प्रमाण मिला है। सिंधु घाटी सभ्यता में हल्का प्रमाण मिला है। आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, पहला ऑप्शन में हड़प्पा दिया हुआ है, दूसरा में मोहनजोदड़ो, तीसरा में रोपर, चौथा में आपका काली, कालीबंगा दिया हुआ है। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा आपका option number D will be the right answer हो जाएगा, यानी कालीबंगा। सिंधु घाटी में जो हल्का प्रमाण जो मिला था वो कालीबंगा में मिला था। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट Question को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस Question को क्या कह रहा है इस Question में कि हड़प्पा सभ्यता में प्राप्त अवतल चक्की पर किस पुराविद ने प्रकाश डाला था। तो पहला ऑप्शन आपके सामने कनिंघम दिया हुआ है, दूसरा में अर्नेस्ट मैके दिया हुआ है, जॉन मार्शल दिया हुआ है, सूरजभान दिया हुआ है, ठीक है। इसका राइट जो आंसर हो जाएगा will be the right answer option number क्या हो जाएगा, यानी बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी अर्नेस्ट मैके। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट Question को कवर करते हैं।
जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को, इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि सिंधु घाटी सभ्यता के सभ्यता के निवासी को किस धातु का ज्ञान नहीं था? सिंधु घाटी सभ्यता के निवासी को किस धातु का ज्ञान नहीं था? पहला सोना दिया हुआ है, दूसरा में चांदी दिया हुआ है, लोहा, तांबा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा will be the right answer क्या हो जाएगा? यानी लोहा option number C will be the right answer हो जाएगा, यानी लोहा का उन लोगों को ज्ञान नहीं था। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को क्या कह रहा है इस क्वेश्चन में कि महाभारत के आदि पर्व के किस अध्याय में भीष्म द्वारा आठ प्रकार के विवाह का वर्णन किया गया। बहुत ही मोस्ट important question है, अगर आपको इसका आंसर आता है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में इसका जवाब बताएंगे। पहला ऑप्शन दिया हुआ है, प्रथम दिया हुआ है, बारहवीं दिया, बावनवीं दिया हुआ है, एक सौ दोवीं दिया है, एक सौ दुवीं दिया हुआ है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर जो आपका हो जाएगा option number C will be the right answer हो जाएगा, यानी एक सौ दोवीं, ठीक है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया। ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को आप क्या कह रहे हैं इसमें कि अंबा अंबा अंबालिका किसकी पत्नी थी? अंबा अंबालिका किसकी पत्नी थी? आपके सामने चार ऑप्शन देखने को मिलेगा। पहला ऑप्शन में आपका क्या दिया हुआ है, यानी चित्रतांग दिया हुआ है, दूसरा में विचित्र वीर्य दिया हुआ है, पांडु दिया हुआ है, दुर्योधन दिया हुआ है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? Option number B will be the right answer हो जाएगा, ठीक है, विचित्र वीर्य हो जाएगा। Option number B will be the right answer हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करेंगे आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया। ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि महर्षि व्यास द्वारा उत्पन्न संतान थी। तो पहला ऑप्शन में पांडु दिया हुआ है, धरा मतलब धृतराष्ट्र दिया हुआ है, उसका विदुर दिया हुआ है, ये सभी दिया हुआ है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number D will be the right answer हो जाएगा, ठीक है। चलिएगा सो हम लोग फिर नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया। ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन में कि घटोत्कच यानी घटोत्कच किसका पुत्र था? तो आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, युधिष्ठिर दिया हुआ है, अर्जुन दिया हुआ है, दुर्योधन दिया हुआ है, भीम दिया हुआ है। इसका राइट आंसर आपको चूज करना है। इसका will be the right answer option number D यानी Bhim will be the right answer हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया। ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को। देखिए आप एक बार ध्यान से इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है, इस क्वेश्चन को आप एक बार अच्छे से अपने बुक में नोट कर लीजिए। इस ऐसे क्वेश्चन important question आपको बहुत कम देखने को मिलेंगे। तो पहला ऑप्शन में दिया हुआ है भीम ने, भीम ने यानी हिडम्बा, सॉरी क्या कह रहा है इसमें कि भीम ने हिडम्बा के साथ कौन सा विवाह संपन्न किया था। देखिए चार आठ प्रकार के विवाह का यानी वर्णन मिलता था, तो इसमें से यानी कौन सा विवाह उसके साथ किया गया था। तो चलिए इसमें आपका option number B will be the right answer हो जाएगा, यानी गंधर्व, ठीक है, गंधर्व, ठीक है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया। ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को क्या कह रहा है इस क्वेश्चन में। प्राचीन भारत के महाका, महाकाव्य का नाम है, यानी प्राचीन भारत के जो महाकाव्य का नाम क्या था, तो आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसमें से आपको राइट आंसर चूज करना। पहला ऑप्शन में महाभारत, ऋग्वेद, मनुस्मृति, उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका राइट आंसर आपको चूज करना है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, A will be the right answer हो जाएगा, ठीक है, A will be the right answer हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया। ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को क्या कह रहा है इस क्वेश्चन में, महाभारत के यानी महाभारत के महान संस्कार में कुल क्षेत्रों की संख्या है। पहला एक लाख दिया हुआ है, दो, दो लाख दिया हुआ है, तीसरा दस लाख दिया हुआ है, पांच लाख दिया हुआ है, ठीक है। तो इसमें राइट जो आंसर हो जाएगा will be the right answer option number A will be the right answer हो जाएगा, यानी एक लाख, ठीक है, option number A will be the right answer हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया। ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को तो इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की है? विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने यानी स्थापना की गई थी, कब किया गया था? यानी चौदहवीं शताब्दी में, तेरहवीं शताब्दी में, पंद्रहवीं शताब्दी में, सोलहवीं शताब्दी में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A will be the right answer हो जाएगा, यानी चौदहवीं शताब्दी में, ठीक है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। ये आंसर है इसका, ठीक है, ये आपको आंसर मालूम हुआ, ये आंसर है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को क्या कह रहा है इस क्वेश्चन में कि विजयनगर पर आक्रमण कर यानी इसे लूटा गया था। कब लूटा गया था? यानी जो विजयनगर पर जो आक्रमण जो किया गया था तो उस समय यानी उसको यानी कब लूटा गया था? तो आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, तेरह सौ पैंसठ ईस्वी में और पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में, उसका चौदह सौ पैंसठ ईस्वी में, बारह सौ पैंसठ ईस्वी में। तो जैसे कि आप लोगों को पता होगा इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B will be the right answer हो जाएगा, यानी पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में। और इसमें विजयनगर का बात अगर आए तो विजयनगर के बारे में आपको एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि विजयनगर का जो बहुत महत्तम यानी शासक यानी कौन थे, तो इसके बारे में भी आपको क्वेश्चन बहुत ज्यादा देखने को मिलेगा कि विजयनगर का महत्तम जो शासक था उसका नाम हमें आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे अगर आपको इसका मालूम है तो, ठीक है। एक बार बता देंगे विजयनगर पर आक्रमण कर किसे लूटा गया था, ये तो आपको यानी पता होगा कि पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में, लेकिन ये क्वेश्चन आप लोगों को पूछा जाता है कि विजयनगर का जो महत्तम यानी शासक थे उसका नाम हमको बताइएगा, ठीक है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। विजयनगर साम्राज्य में पूर्णतः विनष्ट यानी विनष्ट हो गया था, यानी विजयनगर साम्राज्य पूर्णतः यानी पूर्णतः मतलब वो यानी विनष्ट हो गया था, यानी जो उसका नष्ट हो गया था, तो यानी कब हुआ था? तो इसके सामने आपके सामने यानी दिया हुआ चार ऑप्शन दिया हुआ, पहला ऑप्शन में दिया हुआ सत्रहवीं अठारहवीं शताब्दी में, ठीक है, तक ग्यारहवीं चौदहवीं शताब्दी तक, तेरहवीं चौदहवीं शताब्दी तक, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर आपको चूज करना है। इसका will be the right answer option number क्या हो जाएगा, यानी A will be the right answer हो जाएगा, ठीक है, सत्रहवीं अठारहवीं शताब्दी तक, शताब्दी तक, ठीक है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को, इस क्वेश्चन को अच्छे से नोट कीजिएगा। इसमें क्या कह रहा है कि विजयनगर शहर को पूर्णतः ध्वस्त हो जाने के बाद इसे हम्पी नाम से याद रखा गया है, जिसका नाम का नाम अविभर्व यानी अविभर्व स्थानीय देवा के यानी देवी के नाम से हुआ। उस देवी का क्या नाम था, यानी जो इस विजयनगर साम्राज्य को जो यानी हम्पी के नाम से भी जाना जाता है, तो ये हम्पी के नाम से क्यों जाना जाता था, इसका किसके ऊपर पड़ा था, तो इसका नाम क्या था, तो उसका जवाब का था यानी राइट आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी पंपा देवी के नाम पर उसका हम्पी पड़ा था, यानी पंपा देवी के नाम पर ही उसका नाम क्या पड़ा था, हम्पी नाम पड़ा था, ठीक है। ये right answer option number C will be the right answer हो जाएगा। जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि विजयनगर का जो यानी प्रवेश द्वार को क्या नाम से पुकारा जाता है, इसका भी आप हमें राइट आंसर कमेंट सेक्शन में इसका आंसर बताएंगे, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, मंदिरों को प्रवेश द्वार को क्या कहा जाता है, यानी मंदिरों के प्रवेश द्वार को क्या जाता है, इसका आप हमें कमेंट सेक्शन में इसका आंसर बताएंगे। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को पूछते हैं, देखते हैं आपकी इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि हम्पी के यानी भरगोवेश के एक अभियंता तथा पुराविद कर्नल कॉनलिन मैकेनी द्वारा मैकेनी द्वारा प्रकाश में लाए गए थे। तो ये जो क्या होगा इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर यानी क्या हो जाएगा D will be the right answer हो जाएगा। पहला आपके सामने सत्रह सौ दिया हुआ है, सोलह सौ दिया हुआ है, दो हज़ार दिया हुआ है, इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका यानी अठारह हो जाएगा, यानी अठारह सौ ईस्वी में, ठीक है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया। ध्यान से देखिएगा, हरिहर बुक्का ने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब किया था? बहुत ही important question है। आपको क्वेश्चन बैंक, आप क्वेश्चन बैंक को भी देखे होंगे, आपको इस प्रकार के क्वेश्चन बहुत सारे देखने को मिले होंगे, बहुत सारे क्वेश्चन यानी क्वेश्चन पेपर में जो देखे होंगे तो सभी ईयर में आपको ये क्वेश्चन देखने को मिले होंगे। क्या कह रहा है इसमें कि हरिहर और बुक्का ने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की गई थी, तो पहला ऑप्शन में तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में, दूसरा बारह सौ छत्तीस ईस्वी में, ग्यारह सौ छत्तीस ईस्वी में, छत्तीस सौ छत्तीस ईस्वी में। इसका राइट आंसर आपका क्या होगा, यानी will be the right answer आपको चूज करना है। इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, यानी option number A will be the right answer हो जाएगा, ठीक है। यानी किसमें, यानी तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में यानी किया गया था, ठीक है। Option number A will be the right answer हो जाएगा, ठीक है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया। ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि विजयनगर यानी विजयनगर शासकों को जो उड़ीसा के समकालीन राजवंश के शासक थे उनका यानी उनका नाम था, यानी क्या नाम था उसका, राजपति या गणपति या अश्वपति या राष्ट्रपति, क्या नाम था उसका? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number B will be the right answer हो जाएगा, यानी गजपति के नाम से वो जाने जाते थे, ठीक है। इसका option number B will be the right answer हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया। ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को। सो गाइस यहीं तक मैं जितने सारे important question थे इस मॉडल पेपर के, तो इस मॉडल पेपर में सारे important question को हम लोग यानी कवर कर चुके हैं। अगर आपको वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर लेंगे, और अगर अभी तक अगर आप मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, और अपने दोस्तों में वीडियो को ज़्यादा से शेयर करें ताकि आपका दोस्त भी ऐसे important question के लाभ उठा सकता है। अगर आप दस बारहवीं के अगर आप पूर्ण रूप से तैयारी करना चाहते हो, मेरे चैनल के माध्यम से तैयारी होती है।